हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच खेले जाने वाली तीसरे odi matchpreview के बारे में, जो कि सीरीज़ का आखिरी मुकाबला होगा। सीरीज़ भारत ने पहले ही जीत ली है और न्यूजीलैंड को दोनों मुकाबले में कड़ी टक्कर देते हुए जीत हासिल की है। जहां तक न्यूजीलैंड का सवाल है तो न्यूजीलैंड की टीम ने बहुत ही खराब प्रदर्शन किया था सेकेंड odi में। वहीं भारत की गेंदबाजी बहुत ही बेहतरीन रही। हमने देखा कि किस तरह से मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी और शार्दुल ठाकुर, हार्दिक पांड्या सभी गेंदबाज भारत के अच्छे लय में दिखे। जिस तरह से गेंदबाजी हुई, इस तरह से हम देख पा रहे हैं कि भारत की टीम कितनी मजबूत स्थिति में चल रही है और वह अगर भारत जो है न्यूजीलैंड को इस मुकाबले में हरा देती है तो क्लीन स्वीप हो जाएगा इस सीरीज का और इस तरह से भारत विश्व की नंबर वन odi team भी हो जाएगी। न्यूजीलैंड की तरफ से मात्र ग्लेन फिलिप ने ही एक ऐसी बल्लेबाजी की और वो 36 रनों की पारी उन्होंने खेली। वहीं मिचेल ब्रेसवेल ने 20 रन बनाए और कोई भी खिलाड़ी जो है दहाई का अंक पार नहीं कर पाया। जो है मिचेल सेंटनर, ये तीन खिलाड़ी ग्लेन फिलिप, मिचेल सेंटनर और मिचेल ब्रेसवेल, ये तीन खिलाड़ी ही रहे जो कि दहाई के अंक तक पहुंच पाए और 108 रनों पर न्यूजीलैंड की टीम पूरी सिमट गई। जिस तरह से भारत की बल्लेबाजी और गेंदबाजी हुई, बल्लेबाजी में हमने देखा कि रोहित शर्मा ने कितनी बेहतरीन बल्लेबाजी की और एक अर्धशतकीय पारी खेली। हालांकि वो इक्यावन रन बनाकर आउट हो गए और जो है बेहतरीन बल्लेबाजी का नज़ारा उन्होंने पेश किया। उन्होंने पुल शॉट पे जो है बेहतरीन छक्के भी लगाए। वहीं शुभमन गिल ने नाबाद पारी खेली और वह जो है अंत तक पिच पर बने रहे। दूसरे मुकाबले में हमने देखा कि मोहम्मद शमी कितने बेहतरीन लय में दिखे, वो अपने पुराने लय में नजर आए और इस तरह से उनको देखकर भी अच्छा लग रहा है क्योंकि वो अब वर्ल्ड कप की टीम के हिस्सा भी हो सकते हैं। जहां तक सवाल है मोहम्मद शमी का, तो बेहतरीन गेंदबाज है ही, इसमें कोई शक नहीं था, लेकिन वो खराब फॉर्म से गुजर रहे थे और उनको लगातार टीम मौका दे रही थी, जिसमें उन्होंने जो है दूसरे odi में अच्छा प्रदर्शन करके अपनी टीम में जगह बनाई। इस मुकाबले में हो सकता है कि क्या होगा, कुछ बदलाव दोनों टीमें कर सकती हैं क्योंकि ये आखिरी मुकाबला है और सीरीज भारत पहले ही जीत चुकी है, तो इस मुकाबले में कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं। डेब्यूटेंट भी हो सकते हैं, रजत पाटीदार के रूप में डेब्यूटेंट इस मुकाबले में खेलते नजर आ सकते हैं। देखते हैं क्या होता है। तो मुकाबला बहुत ही दिलचस्प होने वाला है।
दोनों टीमों के बीच यह आखिरी मुकाबला होलकर क्रिकेट स्टेडियम इंदौर में खेला जाएगा, जो कि दोपहर को एक बजकर तीस मिनट पर आरंभ होगा चौबीस जनवरी को। अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि क्रिकेट से जुड़ी कोई भी अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल पर आते ही आपको मिल जाएंगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया गया है, तो वहां से आप जाकर के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब हम पिच रिपोर्ट के बारे में जान लेते हैं। पिच रिपोर्ट क्या रहने वाली है, जो कि इस पिच पर जो है बैटिंग फ्रेंडली रहने वाली है और जो है स्पिनर्स इस पिच पर सेकेंड इनिंग में काफ़ी विकेट निकाल कर ले जाते हैं। हमने देखा है कि किस तरह से स्पिनर इस पिच पर गेंदबाजी करते हैं और लास्ट के मुकाबलों में क्या हुआ था उनके बारे में हम अब चर्चा करने वाले हैं। इस पिच पर आखिरी मुकाबला जो हुआ था दो हज़ार सत्रह में खेला गया था चौबीस सितंबर को, जो कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला गया था और वह आखिरी इंटरनेशनल मुकाबला रहा था इस पिच का। उस मुकाबले में इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया टीम को पाँच विकेट से हरा दिया था और मुकाबले को जीत लिया था। अब चलिए देख लेते हैं लास्ट के पांच मुकाबले जो इस पिच पर हुए हैं उनको और उनके बारे में क्या-क्या रहा है, तो उसमें देखते हैं कि, कि कौन-कौन से खिलाड़ी ने अच्छा प्रदर्शन किया था। तो लास्ट मुकाबला जो इस पिच पर हुआ था उस मुकाबले के अंदर दो सौ तिरानवे रन छः विकेट के नुकसान पर बने थे फर्स्ट इनिंग में, दो सौ सैंतालीस रन नौ विकेट के नुकसान पर बने थे। वहीं चार सौ अठारह रन पाँच विकेट के नुकसान पर भारतीय टीम ने बनाए थे, जिसमें कि वीरेंद्र सहवाग कप्तानी कर रहे थे और उन्होंने एक बेहतरीन दोहरा शतक दो सौ उन्नीस रनों की पारी खेली थी वेस्टइंडीज़ के खिलाफ। दो सौ बानवे रन नौ विकेट के नुकसान पर और दो सौ अट्ठासी रन दस विकेट के नुकसान पर पहली पारी में यहाँ लास्ट पाँच इंटरनेशनल odi मुकाबले जो खेले गए हैं उनके स्कोर्स हैं। वहीं सेकेंड इनिंग में दो सौ चौरानवे रन दो सौ तिरानवे रनों का पीछा कर रही टीम ने चेस कर लिया था दो सौ चौरानवे रन बना करके इंडिया ने चेस किया है। वहीं दो सौ सैंतालीस रन पहली पारी में बनाए गए थे भारतीय टीम के द्वारा, जो कि दो सौ पच्चीस रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी टीम चेस करते हुए। चार सौ अठारह रन भारतीय टीम ने बनाए थे, दो सौ पैंसठ रनों पर जो है वेस्टइंडीज़ की टीम ऑल आउट हो गई थी। दो सौ बानवे रनों का पीछा कर रही थी टीम और दो सौ अड़तीस रनों पर ऑल आउट हो गई थी। वहीं दो सौ अट्ठासी रन बनाए थे पहली पारी में और दो सौ नवासी रन बनाकर भारतीय टीम ने इस मुकाबले को जीत लिया था। तो यहाँ पर भारत ने पांच मुकाबले खेले हैं और पांच के पांचों मुकाबले जो है भारतीय टीम ने, ने जीते हैं इस पिच पर। तो यहाँ जो है भारत को काफ़ी बेहतरीन प्रदर्शन देखने को मिलता है। न्यूजीलैंड की टीम ने यहाँ पर एक भी मुकाबला नहीं खेला है। यहाँ पर बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने पिछले पाँच मुकाबलों में से तीन मुकाबले जीते हैं, वहीं दो में से हार का सामना करना पड़ा है। तो ये जो है पिच किस प्रकार होती है इसके बारे में हम आपको दिखाते हैं, फोटो के माध्यम से आपको समझाते हैं।
देखिए यहाँ की पिच जो है इतनी बेहतरीन रहती है और ये बेहतरीन पिच आप देख पा रहे हैं कि किस तरह से यहाँ का जो रहता है। दर्शक दीर्घा भी बहुत बेहतरीन तरीके से बनाई गई है। स्टेडियम यहाँ पे 2006 में बना था यह स्टेडियम और काफ़ी खूबसूरत स्टेडियम माना जाता है और भारत की जो है स्टेडियम में सबसे बेहतरीन में गिनती होती है इनकी भी। तो इनके बाद जो है अब ये पिच देख लीजिए जो कि लास्ट मुकाबले में हुए थे उन उसकी पिच सरफेस कितनी बेहतरीन रहती है और यहाँ पे ड्राई रहता है सरफेस, जिससे कि बैट्समैन को काफ़ी मदद मिलती है। लेकिन सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को इस पिच पर काफ़ी मदद मिलती है। तो जो है यहाँ पर स्पिनर्स इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये देखिए करीब से देखिए पिच कितनी ड्राई है और कितनी उछाल लेती है या फिर स्पिनर्स को किस प्रकार मदद मिलती है इस पिच पर। लास्ट मुकाबले के अंदर क्या हुआ था उसके बारे में देख लेते हैं। तो लास्ट मुकाबले में सात विकेट तो पेसर ने लिए थे, वहीं चार विकेट स्पिनर्स ने निकाले थे। चलिए अब स्पिनर्स और पेसर ने किस प्रकार का जो है प्रदर्शन किया है इस पिच पर उसके बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो स्पिनर्स ने फास्ट तेज गेंदबाजों ने पाँच मुकाबले में सैंतीस विकेट लिए हैं, वहीं फर्स्ट इनिंग में छब्बीस विकेट लिए हैं और सेकेंड इनिंग में जो है ग्यारह विकेट मिले हैं तेज़ गेंदबाजों को। तो यहाँ पर तेज़ गेंदबाज जो है फर्स्ट इनिंग में काफ़ी अच्छा प्रदर्शन करते हैं और जो है सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स का बोलबाला रहता है। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग में जो है अच्छा प्रदर्शन किया है तेज गेंदबाजों ने। स्पिनर्स देख लेते हैं तो स्पिनर्स ने पिछले पांच मुकाबले के अंदर जो है इकतीस विकेट लिए हैं, फर्स्ट इनिंग में मात्र सात विकेट। तो यहाँ पर फर्स्ट इनिंग्स में जो है स्पिनर्स को उतनी मदद नहीं मिलती है जितनी सेकेंड इनिंग में मिलती है। तो सेकेंड इनिंग में चौबीस विकेट स्पिनर्स ने निकाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है इसको जानना कि जो है स्पिनर्स यहाँ पर किस तरह से गेंदबाजी करते हैं और तेज़ गेंदबाज किस प्रकार से गेंदबाजी करते हैं किसी भी पिच पर। दोनों तरफ से टीम न्यूज ये है कि अक्षर पटेल, के राहुल नहीं खेलने वाले हैं। फैमिली रीजन की वजह से श्रेयस अय्यर रोल्ड आउट हो चुके हैं। रजत पाटीदार रिप्लेसमेंट के तौर पर टीम में शामिल किए गए हैं और इस मुकाबले में वो डेब्यू भी कर सकते हैं। अर्शदीप सिंह को टीम में से ड्रॉप किया गया है। वहीं न्यूजीलैंड की तरफ से टीम न्यूज ये है कि ट्रेंट बोल्ट, मार्टिन गुप्टिल को स्क्वाड में शामिल नहीं किया गया है। मार्क चैपमैन, जैकब डफी जो है odi स्क्वाड में शामिल किए गए हैं। केन विलियमसन साउदी को रेस्ट दिया गया है और टैम लेथम जो कि टीम को लीड कर रहे हैं और अभी तक जो है उनका फॉर्म बहुत ही अच्छा नहीं रहा है टीम को लीड करते हुए। इंडिया और न्यूजीलैंड के बीच हेड टू हेड स्टेट्स बीस दो हज़ार बीस से 2023 के बीच में कितने मुकाबले खेले गए हैं, तो टोटल आठ मुकाबले दोनों टीमों ने खेले हैं। इंडिया ने तीन मुकाबले जीते हैं, वहीं न्यूजीलैंड में न्यूजीलैंड को तीन मुकाबले में जीत मिली है और दो मुकाबले का नतीजा नहीं निकल पाया है। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है अभी तक। चलिए अब जान लेते हैं दोनों टीमों के एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन क्या रहने वाले हैं। तो इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा ओपन करने आएंगे जो कि कप्तान भी हैं और शुभमन गिल के साथ में, जो कि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। शुभमन गिल ने पिछले मुकाबले में भी नाबाद चालीस रनों की पारी खेली थी और उससे पहले उन्होंने डबल सेंचुरी जड़ी थी न्यूजीलैंड के खिलाफ पहले मुकाबले के अंदर, तो वो बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं। विराट कोहली इस सीरीज में कुछ अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए हैं, दो मुकाबले खेला है इन्होंने और जो है दोनों मुकाबले में जल्दी आउट हो गए थे। सूर्य कुमार यादव ठीक ठाक प्रदर्शन किया है इन्होंने, इनका नंबर अभी सभी सभी मुकाबले में आया नहीं। ईशान किशन ने अच्छी विकेट कीपिंग भी की है और बल्लेबाजी भी, तो ये महत्वपूर्ण रहने वाले हैं। हार्दिक पंड्या बेहतरीन गेंदबाजी भी की थी पिछले मुकाबले के अंदर। हमने देखा कि कॉटन बोल्ड कितनी बेहतरीन तरीके से इन्होंने ले ली, एकदम ज़मीन से लगने वाली गेंद को भी इन्होंने कैच कर लिया और जो है डेरिल मिचेल को कॉटन बोल्ड करके इन्होंने पवेलियन का रास्ता दिखाया। तो यहाँ पर जो है बेहतरीन गेंदबाजी की हुई है। वाशिंगटन सुंदर ने भी दो विकेट निकाले थे तीन ओवर्स में और एक मेडन डालते हुए दो सात रन देकर दो विकेट इन्होंने लिया था, तो ये सुंदर भी अच्छी गेंदबाजी किए थे। शार्दुल ठाकुर अच्छी गेंदबाजी की थी, इन्होंने भी एक विकेट निकाला था। मोहम्मद शमी पिछले मुकाबले के हीरो रहे और प्लेयर ऑफ द मैच भी रहे थे, तो इन्होंने पिछले मुकाबले में बेहतरीन गेंदबाजी की थी। इस मुकाबले के अंदर कुछ परिवर्तन हो सकते हैं। हो सकता है कि शार्दुल ठाकुर को टीम से बाहर करके जो है उमरान मलिक को मौका दिया जा सकता है, वर्ल्ड कप को देखते हुए कि उमरान मलिक क्या वर्ल्ड कप में शामिल हो सकते हैं। मोहम्मद सिराज का जवाब नहीं, इन्होंने जो है पिछले चार मुकाबलों के अंदर जो है तेरह विकेट लिए हैं odi में और ये 2023 में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज भी हैं, क्योंकि अभी तक और भी टीमें जो खेल रही हैं उन्होंने इतने विकेट अभी नहीं निकाले हैं। और कुलदीप यादव कुलदीप यादव भी बेहतरीन गेंदबाजी की थी और दो विकेट इन्होंने भी निकाले थे लास्ट मुकाबले के अंदर। तो हार्दिक पंड्या, वाशिंगटन सुंदर और मोहम्मद शमी बेहतरीन गेंदबाजी की थी इन्होंने और सभी ने इनका सहयोग भी किया था। स्टार्टिंग ओवर्स और bench player bench player Rajat Patidar इस मुकाबले में खेलते नजर आ सकते हैं और वो डेब्यू कर सकते हैं। के श्रीकर भरत को ईशान किशन की जगह पर डेब्यू कराया जा सकता है। तो इस मुकाबले में संभवतः चांसेस हैं रजत पाटीदार और के श्रीकर भरत का डेब्यू हो डेब्यू हो सकता है इस मुकाबले के अंदर। और जो है शाहबाज अहमद वाशिंगटन सुंदर की जगह पे शामिल किए जा सकते हैं, लेकिन ऐसा होगा नहीं क्योंकि वाशिंगटन सुंदर ने पिछले मुकाबले में अच्छी गेंदबाजी की थी। उमरान मलिक इस मुकाबले में खेलते नज़र आ सकते हैं क्योंकि वो जो है वर्ल्ड कप को देखते हुए उनको मौका दिया जा सकता है। स्टार्टिंग ओवर्स मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज शुरुआती के जो है दस ओवर के पावर प्ले में ये सात से आठ ओवर गेंदबाजी करते हैं। शार्दुल ठाकुर, हार्दिक पंड्या भी इन इनके बीच में गेंदबाजी कर सकते हैं। डेथ ओवर्स की गेंदबाजी मोहम्मद शमी, शार्दुल ठाकुर और मोहम्मद सिराज करने वाले हैं।
जो कि बहुत ही खतरनाक गेंदबाजी कर रहे हैं इस समय। न्यूजीलैंड के expected playing eleven, Finn Allen open करने आएंगे डिवोन कन्वे के साथ में। वन डाउन बैटिंग करने आएंगे हेनरी निकोल्स, जो कि बेहतरीन बल्लेबाज हैं। हालांकि पिछले मुकाबले के अंदर कोई भी बल्लेबाज जो है ढाई का आंकड़ा पार नहीं कर पाया था और टॉप ऑर्डर के फ्लॉप होने की वजह से जो है बहुत जल्दी टीम ऑल आउट हो गई थी। टॉम लेथम जो कि ये अच्छी बल्लेबाजी अभी तक नहीं कर पाए हैं। डेरिल मिचेल, ग्लेन फिलिप पिछले मुकाबले के हाईएस्ट स्कोरर रहे, ये चौंतीस रन इन, इन्होंने बनाए हैं। Mitchell Bracewell, Mitchell Santner, Henry Sibley. Henry Sibley को इस मुकाबले में ड्रॉप करके जो है डग ब्रेसवेल को टीम में शामिल किया जा सकता है, क्योंकि इन्होंने न तो अच्छी बल्लेबाजी की है और न तो अच्छी गेंदबाजी की है। ब्लायर टिकनर इस मुकाबले में से ड्रॉप होकर इस सोडी को शामिल किया जा सकता है और लुकी फर्ग्यूसन ये एक्सपेक्टेड प्लेइंग इलेवन रहने वाली है न्यूजीलैंड की तरफ से। Bench player Jacob Duffy, Doug Bracewell और इस सोडी रहने वाले हैं। स्टार्टिंग ओवर्स की गेंदबाजी हेनरी सिपले, ब्लायर टिकनर और लुकी फर्ग्यूसन गेंदबाजी करते नजर आ सकते हैं। वहीं डेथ ओवर्स की गेंदबाजी सिपले, फर्ग्यूसन, डेरिल मिचेल और टिकनर गेंदबाजी करते नजर आने वाले हैं। चलिए अब जान लेते हैं कुछ महत्वपूर्ण प्लेयर जो कि इस मुकाबले के अंदर खेलने वाले हैं उनके बारे में। शुभमन गिल जो कि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं, भारतीय टीम के ओपनर बल्लेबाज और लाजवाब फॉर्म में चल रहे हैं। इन्होंने एक डबल सेंचुरी भी जड़ दी है और सबसे तेज जो है एक हज़ार रन पूरे करने वाले क्रिकेटर भी बन गए हैं। इन्होंने सत्तासी के बैटिंग एवरेज से बल्लेबाजी की है और एक सौ सत्रह का स्ट्राइक रेट इनका रहा है। विराट कोहली, द किंग कोहली, सात मुकाबले चार सौ अठारह रन, उनहत्तर का बैटिंग एवरेज, एक सौ सत्ताईस का स्ट्राइक रेट। ये भी गजब के बल्लेबाज हैं और इन्होंने लगातार जो है खराब प्रदर्शन के बाद ज़बरदस्त वापसी करते हुए बैक टू बैक सेंचुरीज लगाई है। और ये जो है हालांकि न्यूजीलैंड की सीरीज में जो है अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाए न्यूजीलैंड के खिलाफ। डिवोन कन्वे खराब फॉर्म से गुजर रहे हैं, दस मुकाबले दो सौ सत्तानवे रन, सैंतीस का बैटिंग एवरेज, सतहत्तर का स्ट्राइक रेट रहा है। टॉम लेथम न्यूजीलैंड के कप्तान, दस मुकाबले दो सौ बयासी रन, चालीस का बैटिंग एवरेज और तिरानवे का स्ट्राइक रेट इनका रहा है। चलिए अब महत्वपूर्ण गेंदबाजों के बारे में जान लेते हैं। तो मोहम्मद सिराज सात मुकाबले उन्नीस विकेट गजब के फॉर्म में हैं। इन्होंने पिछले मुकाबले में भी घातक गेंदबाजी की थी और जो है टॉप ऑर्डर को फ्लॉप करने में इनका बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहा है अभी तक। दो हज़ार बाईस में सात मुकाबले उन्नीस विकेट, चार की इकोनॉमी और अठारह का स्ट्राइक रेट रहा है। उमरान मलिक सात मुकाबले बारह विकेट, छः की इकोनॉमी और चौबीस का स्ट्राइक रेट रहा है। लुकी फर्ग्यूसन नौ मुकाबले ग्यारह विकेट, छः की इकोनॉमी और इकतालीस का स्ट्राइक रेट। देखिए कितना ज़्यादा इनकी पिटाई हुई है जिसकी बदौलत ये स्ट्राइक रेट इनका इतना हाई है। डेरिल मिचेल दस मुकाबले पाँच विकेट, चार की इकोनॉमी और सोलह का स्ट्राइक रेट रहा है। हालांकि ये ठीक ठाक गेंदबाजी की है इन्होंने। चलिए अब जान लेते हैं कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन इस मुकाबले के लिए क्या क्या हो सकते हैं।
कॉमन कैप्टन और वाइस कैप्टन रोहित शर्मा और मिचेल ब्रेसवेल को आप जीएल में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। Differential pick for captain and vice captain क्या क्या हो सकते हैं उसके बारे में अब चर्चा कर लेते हैं। तो विराट कोहली जो कि महत्वपूर्ण प्लेयर होंगे इस मुकाबले के अंदर और इस मुकाबले में वो बड़ी पारी खेल सकते हैं क्योंकि ये बैटिंग पिच है और यहाँ पे जो है सर्वाधिक रन बनते नज़र आते हैं। यहाँ पर इससे पहले जो है मुकाबले जो हुए हैं उनमें एक दोहरा शतक भी लगाया गया है जो कि वीरेंद्र सहवाग ने बनाया था, तो यहाँ पर रन बनते नजर आने वाले हैं। Tom Latham, Mitchell Bracewell, Siraj और सेंटनर ये महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं इस मुकाबले के अंदर। शुभमन गिल फिर से एक बड़ी पारी खेल सकते हैं और बैक टू बैक उन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की है, तो इस मुकाबले में वो एक बड़ी पारी भी खेल सकते हैं। लेकिन फर्ग्यूसन, शमी और मिचेल महत्वपूर्ण, डेरिल मिचेल महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए। मोहम्मद शमी आपकी जीएल पिक हो सकते हैं क्योंकि पिछले मुकाबले में उन्होंने तीन विकेट निकाला था, तो इस मुकाबले में भी जो है वो अधिक विकेट निकाल कर ले जा सकते हैं। देखते हैं क्या होता है। चलिए अब हम एक बेहतरीन जीएल टीम बनाकर आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से आप जीएल में जो है टीम बनाए बना सकते हैं। विकेट कीपिंग सेक्शन से आप जो है टॉम लेथम को ही लीजिए क्योंकि जो है हम टॉम लेथम को ड्रॉप कर सकते हैं। फिन एलन को आप लीजिए क्योंकि ये जो है इस मुकाबले में बड़ी पारी खेल सकते हैं और ये बेहतरीन जो है हिटर बल्लेबाज हैं, तो ये महत्वपूर्ण प्लेयर रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए। विराट कोहली, रोहित शर्मा, डिवोन कन्वे और शुभमन गिल को आप रख सकते हैं। डिवोन कन्वे को ड्रॉप करके आप ग्लेन फिलिप को रख लीजिए, ज़्यादा बेहतर रहने वाला है ये। हार्दिक पंड्या, मिचेल सेंटनर और मिचेल ब्रेसवेल आपकी टीम में रह सकते हैं। वाशिंगटन सुंदर को आप ट्राई कर सकते हैं या फिर डेरिल मिचेल को भी आप अपनी टीम में रख सकते हैं, लेकिन मैं तीन ही ऑलराउंडर के साथ जाने वाला हूँ। वहीं गेंदबाजी में कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, मोहम्मद शमी रहने वाले हैं। इस तरह से जो है बेहतरीन जो टीम बनकर तैयार हो गई है और मैं इसी टीम के साथ जाने वाला हूँ। कैप्टन और वाइस कैप्टन के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो कैप्टन आपके जो रहने वाले हैं इस मुकाबले के लिए, अगर भारत पहले बैटिंग करता है तो आप रोहित शर्मा को कैप्टन और विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाइए, और अगर पहले गेंदबाजी करती है तो मोहम्मद शमी और जो है हार्दिक पंड्या को आप जीएल में कैप्टन या वाइस कैप्टन बना सकते हैं। हमने आपको बता दिया है कि किस प्रकार से आपको टीम बनानी है और कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्लेयर हो सकते हैं। और जो है अगर पहले भारत बैटिंग करता है तो आप जीएल में सेकेंड इनिंग में कुलदीप यादव को या तो फिर आप वाशिंगटन सुंदर को लेकर के जीएल में कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं, क्योंकि सेकेंड इनिंग में यहाँ पर विकेट अधिक मिलते हैं, तो इसलिए जो है आप इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। अगर जो है सेकेंड इनिंग में पहले जो है न्यूजीलैंड की टीम गेंदबाजी करती है तो आप ग्लेन फिलिप, मिचेल ब्रेसवेल और सेंटनर में से किसी एक को कैप्टन या वाइस कैप्टन जरूर से जरूर बनाइए, क्योंकि यहाँ पर विकेट अधिक मिलते हैं सेकेंड इनिंग में स्पिनर्स को।
तो ये महत्वपूर्ण रहने वाला है। हालांकि मैं रोहित शर्मा को कैप्टन और विराट कोहली को वाइस कैप्टन बनाना उचित समझ रहा हूँ। इस तरह से हमारी टीम बनकर तैयार हो गई। जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे उनको बराबर नोटिफिकेशन मिलती रहे।